Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज से हमारे चैनल पर Photoshop की एडवांस क्लासेस स्टार्ट होने वाली है और Photoshop की ये नई सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। पहले जो मैंने आपको Photoshop सिखाया था Photoshop 7 था, वो काफ़ी पुराना वर्जन था, तो काफ़ी बच्चों की डिमांड आ रही थी कि Photoshop का नया वर्जन हम उनको सीखना था। तो अब हमारे चैनल पर क्या आज से Photoshop की न्यू सीरीज़ स्टार्ट हो चुकी है और इस बार जो Photoshop का हम वर्जन सीखने वाले हैं, Photoshop का 2022 का वर्जन हम सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज Photoshop की क्लास नंबर वन है, तो आज मैं इसका बेसिक जो Interface है उसका मैं आपको इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम देखिए, जब Photoshop को स्टार्ट करते हैं, जब आप Photoshop को रन करेंगे आपके पास क्या है, सबसे पहले ये होम स्क्रीन आएगी। तो इसके अंदर देखिए सबसे पहले क्या है, रिसेंट की फाइल्स दिखेंगी आपको। जिस फाइल्स पे हमने पहले काम कर रखा है वो सारी फाइल्स आपको इसके अंदर ये जो Interface में नज़र आएगी। और इसके बाद से देखिए यहाँ पर आपको Photoshop का एक लोगो दिखाई देगा यहाँ ऊपर की साइड में। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, Photoshop में एंटर हो सकते हैं। और ये जो इस कॉर्नर पे होम का बटन है, होम के बटन पे क्लिक करके आप होम के बटन पे आ सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो ऑप्शन और दिए गए हैं, एक तो ओपन का ऑप्शन दे रखा है और एक यहाँ पे न्यू फाइल का। तो अगर यहाँ पे हम ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे कंप्यूटर में जो भी फ़ोटोज़ है उसको हम यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। और न्यू फाइल से हम क्या करेंगे, नए डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से आप दोनों काम कर सकते हैं। और शॉर्टकट की का भी हम यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। ओपन करने के लिए शॉर्टकट की हमें प्रेस करनी है कंट्रोल प्लस ओ, और न्यू फाइल करने के लिए हमें करना है कंट्रोल प्लस एन। तो देखिए Photoshop के अंदर जैसे हमें यहाँ पे अभी मैं बेसिकली यहाँ पे न्यू फाइल यहाँ पे सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद से यहाँ पे हम ये सारा ऑप्शन बाद में समझते हैं, पहले यहाँ से हम सिंपली क्रिएट करेंगे। तो ये Photoshop का एक कैनवास इसके अंदर ओपन हो चुका है। और इस यहाँ से इसको हम, ये सारे हमारे टूल्स होते हैं और टूल्स को हमें क्या करना है, देखिए टूल्स को हम यहाँ से मूव भी कर सकते हैं। ये सारे हमारे टूल्स होते हैं। Photoshop में टूल्स का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम होता है, तो यहाँ से हम टूल्स का यूज़ कर सकते हैं। जितने भी टूल्स हैं हम डायरेक्टली यहाँ से सिंपली वन क्लिक में इन सबको एक्सेस कर सकते हैं। तो इसमें काफ़ी सारे टूल्स हैं और अगर आप इसको मूव करते हैं, जैसे अगर गलती से ही हमसे यहाँ से डिलीट हो जाता है तो आप इसको कैसे ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि टूल बार अगर यहाँ पे नहीं आ रहा तो आप विंडो में जाके इसको ओपन कर सकते हैं। आपको सिंपली विंडो पे जाना है और यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखिए टूल्स का ऑप्शन है, सिंपली हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से हम टूल्स पैनल को ओपन कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट जो इसकी पोजीशन होती है वो यहाँ पर होती है, तो इसको हम यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। और यहाँ कोने पर जो हमारा छोटा सा ये आइकन दिख रहा है, ये जो छोटा सा आइकन दे रखा है, इससे हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे टूल्स है अभी डबल कॉलम में है, तो यहाँ से हम क्लिक करके इसको सिंगल कॉलम में कर सकते हैं। तो आपको जैसे पसंद है आप उसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली जो पुराने वर्जन थे, जितने भी Photoshop के पुराने वर्जन थे तो उसमें वो सिंगल में नहीं था, वो डबल रो में होता था। तो इसी की आदत मुझे, तो मैं ज़्यादातर यही वाला यूज़ करता हूँ। तो आप भी चाहे तो ये वाला यूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद से बात करते हैं लेयर पैनल की। तो डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लेयर पैनल मैंने ओपन कर रखा है और अगर आपको इसी तरीके से जैसे लेयर पैनल भी यहाँ पर नहीं दिया गया तो आप विंडो में जाके यहाँ से लेयर पैनल को ओपन कर सकते हैं और इसका शॉर्टकट की होता है एफ सेवन। तो लेयर पैनल को ओपन कर रखा है और इसके बाद से जो हमारे सबसे ऊपर जैसे यहाँ पे दिया गया फाइल, एडिट, इमेज, ये सारे हमारे टैब्स होते हैं, ये टैब्स होते हैं हमारे सारे के सारे। इसके बाद से जो नीचे ये जो रो है एक में छोटी सी, इसको हम कहते हैं ऑप्शंस। तो जितने भी हमारे टूल्स है हर एक टूल के अलग अलग ऑप्शंस होते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए मैंने सेकंड टूल को सिलेक्ट किया तो सेकंड वाले टूल के ऑप्शंस आ रहे हैं। अगर हम फर्स्ट वाले टूल को सिलेक्ट करेंगे तो फर्स्ट वाले टूल के ऑप्शन आएंगे। तो जो भी आप यहाँ पे टूल को सिलेक्ट करेंगे उसी से रिलेटेड यहाँ पर हमें ऑप्शन दिखाई देते हैं। इसके बाद से देखिए यहाँ पे अगर फाइल को हमें क्लोज़ करना है तो हम यहाँ से फाइल को क्लोज़ कर सकते हैं। अब ये हमने समझ लिया इसका जो Interface है वो हमें समझ में आ चुका है। अब हम समझते हैं कि Photoshop के अंदर में न्यू कैनवास मतलब न्यू फाइल को ओपन करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे आप इसके अंदर हैं तो आप ये जो होम का बटन है क्लिक करेंगे तो आप Photoshop की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। इसके बाद से आपको यहाँ क्लिक करना है न्यू फाइल पे। तो न्यू फाइल पे हम क्लिक करेंगे तो आपके पास ये Interface आ जाएगा। इसमें देखिए रिसेंट फाइल का भी ऑप्शन दे रखा है, जैसे कि रिसेंट में जो भी हमने इसमें कैनवास बनाए थे उनकी लिस्ट यहाँ पर हमें मिल जाएगी। जो भी हमें यूज़ करना हम डायरेक्टली यहाँ से उसको सेलेक्ट करके और यहाँ से उसको हम क्रिएट कर सकते हैं। और इसके बाद से आता है सेव। अभी देखिए यहाँ पे सेव में तो एक भी नहीं आ रहा क्योंकि हमने इसमें सेव नहीं कर रखा। फिर आता है फ़ोटो। अगर आप फ़ोटो एडिटिंग करना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड यहाँ पे डिजाइन दे रखे हैं, जो भी इसमें आप लेआउट लेंगे आप उसको सिंगल क्लिक में यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप कुछ प्रिंटिंग का वर्क कर रहे हैं तो पहले से इसमें बनी हुई टेम्पलेट्स है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे आर्ट एंड इलस्ट्रेशन का ऑप्शन है, तो आप आर्ट एंड इलस्ट्रेशन वर्क करना चाहते हैं तो आप इन सारे लेआउट्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कुछ वेब के ऊपर काम कर रहे हैं, मतलब क्या वेबसाइट से रिलेटेड वर्क कर रहे हैं, तो आप ये सारे यूज़ कर सकते हैं। और मोबाइल के पर्पज़ से आप कुछ काम कर रहे हैं, मोबाइल में कुछ इमेज आपको एडिट करनी है तो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे, और यहाँ पे देखिए आईपैड मिनी का भी ऑप्शन है, एप्पल वॉच का भी ऑप्शन है, तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं। और फिल्म एंड वीडियो के लिए अगर आप कुछ काम कर रहे हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है। तो ये सभी तो इसके अंदर बनी हुई टेम्पलेट्स है, लेकिन हमें खुद का बनाना है तो यहाँ पर हम डायरेक्टली इस ऑप्शन पर आएंगे। कोई सा भी यहाँ से भी आप लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं। और अभी हमें इससे मतलब तो नहीं है, हम डायरेक्टली यहाँ पर आते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है इसके अंदर प्रीसेट, तो रिसेंट में जाके भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं चाहे तो डायरेक्टली। तो देखिए अभी मैंने जैसे कस्टम वाला यहाँ पे सिलेक्ट किया तो इसको हम अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करेंगे और इधर आपको राइट साइड में ये विंडो मिल जाएगी। सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है प्रीसेट डिटेल्स ऑप्शन, तो यहाँ पर हमें ये सबसे ऊपर ऑप्शन है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं जो इसका नेम होगा। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया इसके अंदर इसका नेम टेस्ट फाइल लिख दिया। आप चाहे तो यहाँ पे अपना नाम भी डाल सकते हैं या जिस प्रोजेक्ट पे हम काम कर रहे हैं आप उसका नाम भी इसमें डाल सकते हैं। फिर यहाँ पर आता है विड्थ, जो हमारा कैनवास होगा उसका विड्थ कितना रहेगा, तो मैंने यहाँ पे विड्थ डाल दिया इसमें।
मुझे भी चाहिए हज़ार पिक्सल्स का, तो यहाँ पे डाल देते हैं हज़ार, और यहाँ पर जो इसकी हाइट है, हाइट भी यहाँ पे हम डाल देते हैं हज़ार पिक्सल्स। नाउ अभी हमारा पिक्सल्स और जैसे यहाँ पर देखिए पिक्सल्स पे डिफ़ॉल्ट, तो यहाँ से आप इसको इंचेस में भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर पिक्सल्स करेंगे तो हज़ार पिक्सल्स आ रहा है, लेकिन जैसे हमने क्या किया इसको इंचेस में कन्वर्ट किया तो ये इंचेस में हो गया। तो यहाँ से अपने अकॉर्डिंग आप यूज़ कर सकते हैं जो भी आप इसमें करेंगे, जैसे पिक्सल्स करना है, ये अलग अलग बेसिकली यूनिट्स होती हैं, तो ज़्यादा इसके अंदर हम यूज़ करते हैं इसमें पिक्सल्स। फिर आता है ओरिएंटेशन। ये हमारा ओरिएंटेशन देखिए आप यहाँ पे पोर्ट्रेट का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर लैंडस्केप का भी। और आर्टबोर्ड का ऑप्शन भी आप टिक लगा देंगे तो आपका आर्टबोर्ड बन के आएगा। अगर आप इस पर टिक नहीं लगाएंगे तो आपका सिंपल सा डॉक्यूमेंट बन के आएगा। और रेजोल्यूशन आपको यहाँ पे अभी 72 रखना है, रेजोल्यूशन को हम बाद में डिस्कस करेंगे। और फिर यहाँ पे आता है कलर मोड। तो कलर मोड यहाँ पे देखिए डिफ़ॉल्ट यहाँ पे रहेगा इसमें आर जी बी। अगर यहाँ से हम ग्रे स्केल रखेंगे तो ये ब्लैक एंड वाइट में आएगा। अगर यहाँ पे हम आर जी बी रखेंगे तो वो हमारा कलरफुल आएगा। आर जी बी मतलब होता है रेड, ग्रीन और ब्लू। तो देखिए अब यहाँ पे हम अभी आर जी बी करके रखते हैं और यहाँ से कर देंगे क्रिएट। तो ये हमारा इसमें डिफ़ॉल्ट कैनवास इसमें रेडी हो चुका है। अब देखते हैं अब इसके अंदर फ़ोटो कैसे ओपन करेंगे। तो फ़ोटो ओपन करने के लिए हमें जाना है फाइल ऑप्शन पे और यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाएगा ओपन करने का। तो सिंपली यहाँ से हमें ओपन पे क्लिक करना है। इसके बाद से हमें जाना है अपने पिक्चर गैलरी पे और यहाँ पर इमेजेस का फोल्डर मिलेगा। तो यहाँ से जो भी फ़ोटो हमें ओपन करनी है डायरेक्टली हम उस फोटो को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर फ़ोटो ओपन हो चुकी है और यहाँ पर देखिए यहाँ पे दिखा फाइल का नेम दिखाएगा और जिस मोड पे है और यहाँ पे दिखाएगा देखिए जैसे जिस भी नाम से फाइल सेव है पहले तो वो दिखा रहा है और कितने परसेंट फाइल हमारे जूम इन है वो इसमें दिखा रहा है और फाइल का क्या कलर मोड है। तो कलर मोड इसमें हमने आर जी बी डाला था तो वो आर जी बी मोड आ रहा है। अब हमें क्या करना है, हमें मूव टूल के यूज़ से मतलब जो ये वाली जो हमारी इमेज है इसको हमें ड्रैग करके यहाँ पर लेके आना है। तो सिंपली हमें करना ये होगा, यहाँ से हम इस पर क्लिक करके देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा कन्वर्ट टू नॉर्मल लेयर, तो उसको नॉर्मल लेयर में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब हमें करना है क्या, हमें इसको यहाँ से क्लिक करके ड्रैग करना है और इसको यहाँ पर लेके आएंगे और यहाँ पर इसको छोड़ देंगे। तो एक यहाँ पे ड्रैग हो गया है और यहाँ पे कलर मोड हमारा इसमें आर जी बी था। और अब हम एक और पेज बनाएंगे जिसमें हम कलर मोड रखेंगे इसमें सी एम वाई के। तो यहाँ से न्यू पे क्लिक किया, सी एम वाई के नहीं रखते, यहाँ पे हम रखेंगे ग्रे स्केल। इसके बाद यहाँ से हमें इसको क्रिएट कर देना है। अब देखिए यहाँ पे कलर मोड जो इसमें आएगा वो एक सेकंड, यहाँ पे ग्रे स्केल हमें करना था तो दोबारा या तो कंट्रोल एन से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए वाइट रहेगा तो यहाँ पे वाइट रख लेते हैं और यहाँ पे कलर मोड हम रखेंगे इसमें ग्रे स्केल।
ये जो हमारा डॉक्यूमेंट बन के आया ये ग्रे स्केल मोड पे। अब हम दोबारा से हम इसी फ़ोटो को ओपन करेंगे या फिर अपने अकॉर्डिंग कोई भी फ़ोटो ओपन कर सकते हैं। अब देखिए ये जो हमारी इमेज है इसमें काफ़ी सारे कलर्स हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे जब ग्रे स्केल वाले पे, तो देखिए ये ब्लैक एंड वाइट में आ रहा है। लेकिन अगर यहाँ से हम इसको हटा के अगर आर जी बी कलर मोड लेते हैं तो उसमें सभी कलर्स को आएगा। तो ये आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा आर जी बी और ग्रे स्केल में। तो अभी हमें यहाँ पे सिंपली यूज़ करना है आर जी बी कलर मोड। बाकी जो भी हमारे कलर मोड है ये हम आगे की क्लासेस में सीखने वाले सारे ऑप्शन। और जो बैकग्राउंड है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अभी यार जिसमें यहाँ पे रेड शेड में कलर लिया है, ओके करेंगे तो देखिए रेड में हमारा कैनवास बन के आया है। तो डिफ़ॉल्ट जो हमारा रहता है वो वाइट, वाइट हम ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे वाइट रखना है। इसके बाद हम यहाँ से इसको ओके कर देना। बाकी जो नीचे के ऑप्शन है हम बाद में सीखेंगे। तो अभी हमने सिंपल तरीके से सीख लिया कि हम इसके अंदर फ़ोटो को कैसे ओपन कर सकते हैं और सिंपल तरीके से हम अपनी इमेज को कैसे ओपन कर सकते हैं और उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कैसे कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए हमने सीखा इस वीडियो के अंदर कि हम लेयर पैनल को कैसे ओपन कर सकते हैं। जैसे अगर यहाँ से क्लोज हो जाएगा तो आप शॉर्टकट की एफ सेवन दबाकर भी लेयर पैनल को ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज हमने Photoshop का बेसिक इंट्रोडक्शन देखा है। आगे आने वाली क्लासेस में हम Photoshop के एडवांस क्लासेस भी देखने वाले हैं और नेक्स्ट क्लास में मैं आपको Photoshop में बेसिक सिलेक्शंस के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.